हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटीब चैनल स्मार से लिकाओं आपका अपना चैनल दोस्तों अगर आपका हमारे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को दबा दे आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं किसी भी सैंसेंग मुबाइल को फ्लैशिंग के लिए ओडीन टूल से किस तरह से प्रॉपर कनेक्ट करना है तो सबसे पहले यहां पर हमें वाल्यूम डॉन और होम की और पावर बटन दीनों को एक साथ प्रेस करना है जैसे और बटन को छोड़ देना है और यहां पर वार्निंग का यह ऑप्शिन आयेगा यहां पर आपको वाल्यूम अप से यहां पर डाउलोड बूर्ड में आपको मुबाइल को लाना है तोस्तों अइसे ओडिनпарी भी कहते हैं और डाउनलोड मोड भी कहते हैं माई कंप्यूटर में जाकर मैनेज में देखते हैं कि हमारा मॉबाइल कनेक्ट हुआ या नहीं ड्राइवर सहीं से इंस्टॉल प्रॉपर वे में है या नहीं है तो यहां पर देखें दोस्तों हम ये USB केबल को हम मुबाइल से लगाने से पहले हम यहां पर देखते हैं कि ओडीन को ओपन करके रखते हैं और मैनेज में जाकर कि माई डिवाइस माई कंप्यूटर में जाकर कर मैनेज में दोस्तों डिवाइस मैनेजर को ओपन करते हैं और यहां पर देखते हैं कि मुबाइल कनेक्ट हो रहा है नहीं हो रहा है यहां पर दोस्तों जब हम हमारे केबल को मुबाइल से कनेक्ट करेंगे तो यह रिफ्रेश होगा और यहां पर ओडिन में कॉम 18 कॉम के यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं भी यहां पर कुछ नही है इपर हो रहा है मैंने यहां पर को मैं यहां पर करूंगा यहां पर help एक वैक्ट को के लोगा साथ आज यह दूस्तों आपकत पर यहां पर देख सकते हूं और यहां सब्सक्राइवाट लिकर कर आएंगे- navigate डिवाइस मैनेजर भी रिफ्रेश हो रहा है यहां पर मैं आपको डिवाइस मैनेजर में बताओंगा मॉडेम के पास कि यहां पर सैंसंग यूएजबी ड्राइवर लिख कर रहेगा दोस्तों सब्सक्रेbeneश करनेटरा के सब्सक्रेश कर रहे हां लिखाना कार प्intsam sms ट्रम्स ब में यहां अपर कनेक्ट बता रहा है तो दोस्तों बैश UE 단 कर लें यहांगा तरुकों इक करने लिद्राइवर किस तरह से इसइशाल करना, यह भी यहांपर और अवैलेबल है आप देख सकते हैं वीडियो यह देखें डाउनल बोड में ही रखना है फ्लैशिंग के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और शेर जरू कर लें चलिए मिलते हैं किसी नेक